रहो तक से यह तस्वीरें आप देख रहे हैं दिल्ली बाइपास के नजबिक से जहां पर आपको बता दे के बड़ा हादसा हुआ है जो यह नहर आप देख रहे हैं इस नहर में एक कार गिर गई है और बड़ा हादसा हुआ है चाले अपरके जानमाल की खाणी नहीं हुई है लेकिन कार की बताया जा रहा है कि कार के अंदर दो यूवक थे और गड़ी को धो रहे थे उसके बाद जो है यह हादसा हुआ और गाड़ी जो है नीचेगिरी पिधाल जो है क्रेन के माध्यम से इस गाड़ी को पाहार निकाला जा रहा है गाड़ी में किस तरह से पानी भरा हुआ आप देख सकते हैं जे एलन नहर की ये तस्वीरे हैं बड़ा हादसा जहां पर हुआ है पुलिस प्रशासन भी यहाँ पर मुदूद है तस्वीरे रोहतक के दिल्ली बाइपास के नस्देक से आप देख रहे हैं जहाँ पर यह बड़ा हादसा हुआ है गाड़ी इस चंती नहर में गिल गई और अब उसे जो है निकाला जा रहा है दो युवक इस गाड़ी में मुदूद थे भाई कि इच्छो होना थोड़ा कि इस तरह से बड़ा हादसा होते होते हैं बाल बाल अचा है जान की कोई हानी नहीं हुई है होग ले अबगज कारूड़ के जाएग परस्टारा होते हैं बसक्ते है जान कोई अरह कोई सब्सक्टार कर्शों थो जएर खेड़ी जान हुआ है पूरी गाड़ी पानी से भर गई है गाड़ी की कंडिशन आप देख सकते हैं पूरी गाड़ी की जो स्फिती है आप देख सकते हैं पूरी कंडिशन जो है इस तरह से देख सकते हैं पूरी गाड़ी के अंदर पानी भरा हुआ था अभी भी आप देख सकते हैं पुलिस प्रशासन के पहुचने के बाद यहां पर क्रिन पहुची और उसके बाद जो है कोता खुर्वी यहां पर पहुचे जिन्होंने गाड़ी को निकालने में मदद की है बताया जा रहा है कि गाड़ी में दो यूवक्त थे गाड़ी को धोने के लिए यहां पर नहर के पास पहुचे थे और उसके बाद जो है गाड़ी नीचे गिरी यह जैलन नहर है आप देख सकते हैं अच्छम इस तरह से इस गाड़ी को निकाला गया है नई गाड़ी दिखाय दे रहे हैं और नही गाड़ी को निकाला से फू। इतका भी दिस्तर है, जाड़ी को दोने के लिए नहर किनारे नाला है, यही हाथसा किसी भी समय हो सकता है, हाथसा बता कर नहीं होता है. जिए आप जुखता हुआए् सिरी, dial भाल म förक्रित्वर है, जाड़ी स感謝 बता करा है, जादा है, है नहीं होता है, जाड़ी रहे है,ॹ। कुछ पर्तेक्ष दर्शी भी इस रुक्त हमारे साथ हैं अजी सथ क्या नाम आपका तेरा नाम डाक्टर मनोज है और मैं फिजियो थरपी विवाग में एसिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर करियर थूँ क्या देखा जी आपने हम किसी काम से पिजिय जा रहे थे जैसे ही हम पुल पे चड़े तो हमने देखा कि गाड़ी बहुत नजलिक से आई और बहुत धीमी कती से थी और तुरंट नहर की तरफ फिशल गई तो जैसे ही मैंने देखा मैंने मेरे पिछे डोक्र नोधी बैठे थे मेरे साथी मैंने उनको कहा कि एक गाड़ी नहर में गिर गई है हमने गोवाना ते गई हमने तुरंट स्कूटी को गोवाया और हमने यहां तक आते आते 112 नंबर पे कोल करके परसासन को सूचना दी तो जैसे ही हम आये तो दो जवान यूवक गाड़ी में थे जो उन्होंने हमने उनसे कहा कि गाड़ी को खोलो खिड़की खोल के और तरंट बाहर आई आई आप तो वो लोग इतने गबराए हुए थे वो बाहर नहीं निकल दे थे हमने उनको कहा था कि हम पीजी आई हुए थे और किसी कारणवस हमारे पास कोई फोन आया तो हम फोन के ध्यान में रहे और अचानक गाड़ी फिसल के नहर में चलिएगी तस्वीरें आप देख सकते हैं अब गाड़ी की कंडिशन आप देखें गाड़ी पूरी तरह से जो है भीग चुकी है और पानी अब जो इसमें जमा है वो निकाला जा रहा है अब गाड़ी की वालात में इसको चला कर भी देखा जाएगा चलने लाइक है नहीं है लेकिन आप से भी हम अपील करें कि इस तरह के थोड़ा सा खर्च कर लिए जाए और गाड़ी को सही प्रिप्त जगा पर जा डूब गई थी और उसे जो है क्रेन के माध्यम से निकाला गया है तस्वीर दिल्ली वाइपास के नजदेक नहर से ये आप लाइव देख रहे हैं एक और प्रिटेक्श दर्शी इस वक्त हमारे साथ हैं अन्जी सर क्या नाम आपका मेया नाम डॉक्टर नवदी बिशला है अग क्या देखा जिया अपने जी मैं बापा मस्तनात इनिवस्ती में ही कारे रहे हुँ जरिटेबल आई होस्पिटल में तो वहां से आते विए हमने देखा कि कोई कार एकदम से टन के उपर डिप हो गई है और नहर में डिप होती जा रही है मैं और मेरे साथी ने ये जोजना था यसा ना हो कोई बच्चा या बुजर्ग महिला हो अंदर इसको हम धेर करके ऐसा ना हो उनकी जान जोफी में डाल दे हमने उन्हें बहाव का पीछा किया अंदर जब देख पाए तो दो जवान साथी दे और वो पूरे ओरिंटीड से होशो हवास में दे चिला से तो वो तईना नहीं दानते थे तो हम लोगों ने उन्हें कंफिटेंस दिया कि आप खिड़की खोली है या कैसे भी आपये बहार नहीं निकल पा रहेते लेकिन उनको बोलके कंफिडेंस देखे कि जैसे आप निकलेंगे बाहर हम आपको कैच कर लेगे हमने चैन बचा के उनको कैच कर लिया और बाहर निकाल लिया किनारे तब ले इसके साथ में और जितने भी साती थे जो पीछे से तोड़ गया है उन्होंने रस्ता लेके मदद से गाड़ी को भी आखड़े लगा के या रोक लिया और जितना कम से कम नुकसान हो सकता था उसके लिए हमने तो किस तरह से प्रतक जर्शिय ने भी बताया है कि उन्होंने साथ से को जो है लाइव होते हुए देखा है अब गाड़ी जो है बाहर निकल चुकी है इसकी कंडिशन आप देख सकते हैं कि किस तरह से गाड़ी जो है चालू हालत में उसका जो इंडिकेटर रहा था उसकी जो बत्ती होती है वो बारबाच चस्री थी बुजराई थी और फिलहाल एक गाड़ी जो है अब बाहर निकाल ली गई है तस्वीर दिल्ली बाइपास के नजदीक नहर से आप देख रहे हैं आपको हम वो जगह भी दिखा जिए जहां पर ये गाड़ी दुलाई जा रही थी पर किसी जगह पर ये गाड़ी जो है धोई जा रही थी और उसके बाद जो है जो फ्रायर पाल आता है और वो पूसका जो ध्यान है वो फूरी दे पोल में रम जाता है और नापरवाही के दह所以呢 बूर नहर में उनकी जो है उनको कोई दिक्कत नहीं होती है उने खुरोज भी नहीं आई है वो सकुषल बाहर निकल जाते हैं लेकिन जो गाड़ी है वो डूब जाती है और दीरे-दीरे सरक कर उस जगा पर पहुंच जाती है जहां से आपने ये वीडियो देखना शुरू किया था और क्रे ये अभी मकैनिक के पास जाएगी तब वो बताएगा कितना गाड़ी को नुकसान हुआ है बताए ये भी जा रहा है कि जो ड्राइवर है वो गाड़ी को किसी और से भी मांग के लेकर आया है तो भी इन्हें थोड़ी सी जादा टेंशन हो रही है कर दो है कि पहले कर दो कर दो